हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो अभी हम मैथ्स के Answer Key को देखने वाले हैं, सभी क्वेश्चंस को समझेंगे भी। आप अपना यहाँ पे सेट एक बार ज़रूर मिला लें कि आपका ये सेट आया है या फिर दूसरा सेट आया है। तो जो भी सेट आपका आया होगा उसके Answer Key को भी मैं अपलोड कर दूंगा। फिलहाल अभी ये जो थर्टी वन फोर का ये Answer Key होगा, ठीक है। ये ऐसे तो set 4 सभी को मिल रहा है, बस थोड़ा सा यहाँ पे अंतर क्या हो रहा है कि एक और दो मिल जा रहा है। तो ये जिसका वन होगा तो उनके लिए ये वाला Answer Key मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। बाकी जिनका set 4 का टू होगा तो उनके लिए मैं दूसरे वीडियो में भी Answer Key आप लोग को बताऊँगा, ठीक है। तो इसमें सेक्शन ए से हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का, इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। जब आप यहाँ से एलसीएम निकालोगे इन दोनों का तो ये टू टू सेवेंटी थ्री आपका निकलेगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, क्योंकि ये जो फोर पॉइंट फाइव सेवन है तो फाइव सेवन के ऊपर में बार लगा दिया है, that means कि फाइव सेवन क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। जो नंबर रिपीट होते हैं वे किस तरह के नंबर कहलाते हैं, रेशनल नंबर। तो ये रेशनल नंबर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। वाई एक्सिस पे इंटरसेक्ट कर रहा है, that means कि एक्स का वैल्यू जीरो होगा, तो यहाँ पे जीरो रखेंगे तो थ्री थ्री या नाइन कट जाएगा, डायरेक्ट आपका माइनस थ्री होगा। नेक्स्ट आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर ये ऑप्शन ए हो जाएगा, टू और जीरो। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये आपका टू और जीरो आएगा। ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ठीक है। और जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे आए हुए हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आप लोगों को करवाया हुआ था, वही सारे क्वेश्चंस यहाँ पे एग्जामिनेशन में पूछे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी आएगा। पहले कॉस थीटा से हमें कॉसेक थीटा निकाल लेनी है और इसके बाद कॉसेक थीटा का जब हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो फिर आपका जो आंसर आएगा वो वन बाई टू आएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन, इसका जो राइट आंसर आएगा वो twenty five whole two by three आ रहा है, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नाउ क्वेश्चन नंबर एट, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था कि अगर दो कॉइन को हम टॉस करते एक साथ तो दो हेड आए, उसके प्रोबेबिलिटी को निकालने के लिए बोला गया था। तो दो हेड सिर्फ एक ही में हो सकता है और टोटल आते हैं फोर, that means कि वन बाई फोर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। Now question number nine, question number nine का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा टू, ठीक है। नेक्स्ट आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, नो सॉल्यूशन। एक ग्राफ में वाई एक का मान दिया गया है, एक का टू दिया गया है, एक का थ्री, मान के चलो टू यहाँ पे है, थ्री यहाँ पे है, तो ये किस तरह का लाइन होगा, पैरेलल होगा। पैरेलल के लिए क्या होता है, नो सॉल्यूशन, तो यही आपका राइट आंसर होगा। Now question number eleven, question number eleven बिल्कुल सेम यही क्वेश्चन मैंने कल ही आप लोगों को करवाया था, ये थेल्स थ्योरम से दिया हुआ है, ठीक है। आपको C P by P A और C Q by Q B करके आप लोगों को सॉल्व कर लेना था, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके सॉल्व करोगे तो आपका ऑप्शन ए आएगा टू।
चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। इसमें से पहले क्या करना है, अल्फा का वैल्यू निकालना है, इसमें से बीटा का वैल्यू निकालना है और अल्फा माइनस बीटा करके उसमें कॉस लगा देना है, यानी कि कॉस थर्टी डिग्री आएगा, ठीक है। जब आप वैल्यू निकालोगे तो अल्फा का सिक्सटी निकलेगा और बीटा का वैल्यू थर्टी निकलेगा, जब दोनों घटाओगे तो थर्टी डिग्री, तो कॉस थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये आपका राइट आंसर होता है। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये भी बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था प्रोबेबिलिटी से। हमें यहाँ पे प्रोबेबिलिटी निकालना गया, निकालने के लिए बोला गया था कंपोजिट नंबर का। तो जो डाइस होता है उसमें कंपोजिट नंबर फोर और सिक्स यानी कि दो ही आते हैं, यानी कि टू और प्रोबेबिलिटी निकालना है, यानी टोटल जो डाइस होते हैं नंबर वो सिक्स होते हैं, काट लेंगे टू वन जा टू, टू थ्री सिक्स, तो वन बाई थ्री आंसर होगा, यानी one one by three option A right answer होगा। Now question number four, same यही क्वेश्चन मैंने आप लोगों को फिर से एमसीक्यू में दिया हुआ था, करवाया हुआ था। तो इसका जो राइट आंसर आएगा वो ऑप्शन सी होगा। पहले टू फाइव जीरो का फैक्टर कर लेना था, उसके बाद देखना था टू और फाइव में जो मैक्सिमम पावर होगा वही राइट आंसर होगा, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा इंटरसेक्टिंग, क्योंकि थ्री बाई फोर और टू बाई एट ये दोनों अलग अलग हो जाएगा, यानी कि A one by A two not equal to B one by B two, तो उसका फॉर्मूला होता है इंटरसेक्टिंग लाइन हो जाता है, ठीक है। ये तो सिंपल सा एक फॉर्मूला पूछ दिया था कि एल्टीट्यूड का इक्विलेटरल ट्रायंगल से रिलेटेड जो होता है वो उसका फॉर्मूला क्या होता है, एल्टीट्यूड ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसका फॉर्मूला होता है root under three by two A. तो यहाँ पे साइड ए के जगह पे पी दिया गया था तो यहाँ पे पी हो जाएगा, यानी कि root three by two P. Now question number seventeen, तो इसमें साइन थीटा का वैल्यू दिया गया था, हमें टेन थीटा का वैल्यू फाइंड करना था, तो ये पी बाई एच वाला आप यूज़ करके इसको सॉल्व कर सकते थे, इसमें राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सी होता है, ये ट्रायंगल चैप्टर से आपका सिमिलर वाले से पोर्शन से दिया हुआ था। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसमें बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, one minus cos square theta का वैल्यू कितना होता है, साइन स्क्वायर थीटा, और one plus tan square theta का फॉर्मूला होता है सेक स्क्वायर थीटा, इसमें सेक स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला होता है one by cos square theta, that means क्या होता है sine square theta by cos square theta, और उसका वैल्यू होता है टेन थीटा, ठीक है। तो रूट हट जाएगा तो स्क्वायर हट जाएगा, तो दैट मीन्स कि सिर्फ आपका टेन थीटा बच जाएगा, ठीक है। तो ये नाइनटीन का ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का जो आपका राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होना चाहिए, लेकिन मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ। अगर कंफर्म हो गया तो मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक जो है आपको ऑप्शन बता दूंगा। और इसके बाद भी जितने भी क्वेश्चंस है उसको मैंने अभी तक फ़िलहाल जो सेक्शन बी के इधर आए हुए हैं उसके आंसर्स को मैं डिस्क्रिप्शन पे आप लोग को दे दूंगा। अगर आपको देख, देखना होगा कि सारे का आंसर्स क्या क्या है तो जैसे जैसे मुझे आंसर्स मिलते जाएंगे तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे देता रहूँगा, तो आप डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके अपने आंसर्स को चेक कर सकते हो। Thank you.